ही गाइस मार्सल प्रिया एंड वेलकम बैक टुमें चानल और आज मैं आ गई हूँ और एक नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ जो वीडियो आप लोगो को भी आई होप बहुत ही ज्यादा पसंद आएगा येस आज मैं आप लोगो को लिप्स्टिक स्वाचिस करोंगी और स्वाचिस के बारे में बताऊंगी टेक्स्च्चर फॉर्मोला सब बताऊंगी ताकि आप लोग भी ये लिप्स्टिक बाई कर सको तो गाइस अभी मेरे लिप्स पे जो लिप शेड मैंने यूज किया है वो भी लैक में एक्सल्यूट प्रिशिश है लिप मैट चाहूंगी तो ये लिप्स्टिक जो है ट्रांस्परिंट कंचेनर के अंदर आता है और बाहर से इसका जो कलर है बिलकुल अच्छे से विजबल हो जाता है और बहुत छोटू सा एक पैकेजिंग में है जो बहुत ही ज्यादा सुना लग रहा है और इसके अंदर 3 ग्राम का प्रोडक्स है इस रेंच के अंदर आपको मिलेंगे 10 lip shades बहुत सारे colors आपको मिल जाएंगे इस 10 lip shade के अंदर और कोई ना कोई तो आपका favorite हो ही जाएगा तो आते है इसका जो quality है pigmentation है और texture है इसके उपर तो ये पूरा matte लगता है आप लोग मुझे देख रहे हो lipstick पूरा matte दिखेगा पर वो dry वाला matte ये बिलकुल नहीं है जो crack हो जाता है थोरे देर बाद बिलकुल वैसा matte ये नहीं है बहुत ही soft matte lipstick है चिप चिपा भी फिल नहीं होता है soft matte है बोलके ऐसा नहीं कि आपको अटक जाएंगे एक दूसरे के साथ बहुत ही ज्यादा soft matte lipstick है और जो बहुत पसंद करती हूँ ये बिलकुल वैसा ही है बहुत ही ज्यादा lightweight formula में है और ये इसका जो pigmentation है आप एक बार coat करोगे तो थोड़ा light pigmentation है आपको दूसरा को डालना होगा proper जो color है उससे लाने के लिए लिए लिप शेट के साथ आपको ऐसा एक applicator मिल रहा है लिप brush मिल है और इसका जो quality है ना बहुत amazing है बहुत soft brush है गाइस और मतब brush है ना lip color apply करना बहुत ही ज्यादा easy होता है और ये जो lipstick है transfer proof बोल नहीं सकते बहुत ज्यादा भी transfer नहीं हो रहा है पर transfer हो रहा है जो वैसे भी बहुत सारे मतब अल्मूस सब lipstick ही होते है जो बिलकुल dry होते है वो नहीं होते है वो भी soft matte या matte lipstick होते है सब में ही ये थोड़ा ज्यादा problem होता ही है पर आप अगर food खाते हो dry matte lipstick के साथ त नहीं होगा मैंने खुद try किया है तो मुझे बिलकुल वैसा feel नहीं हुआ जो pot lipstick है इसका एक एका price परता है 650 रूपीज तो चलो आब आते है जो lipstick का best part है swatches तो swatches देख लेते हैं the first shade is dahlia pink next shade है vibrant pink color in the shade deep fuchsia and the next shade is victorian magenta the next shade is alluring nude and the next shade is bold crimson and the next shade is black cherry and the next shade is walling brown and the next shade is cashmere morph and the next shade is atomic kodal and the next and final shade is statement red so guys आप लोग उने देख लिया swatches और मुझे कॉमेंट करके जरूर बताना कौंशा शेड़ आप लोगों को अच्छा लगा कुझे तो ये शेड्स बहुत ही जादा अच्छा लगे जो डाक शेड्स हैं और न्यूट शेड्स हैं सभी कमाल के शेड्स हैं guys red जो अभी मेरा लिप्स पे है oh my god बहुत तीस इंदर कलर है और न्यूट शेड्स तो बोलो ही मत न्यूट मेरे फेवरिट है आप लोगों को पता है और इसके अंदर बहुत सारे न्यूट सेड्स है मेरे आप लोगो कोई भी एक नहीं बता सकती कि ये मेरा फेवरिट है अल्मोस्ट सारे न्यूट सेड्स ही बहुत प्यारे है और आप लोग ज़रूर बोलना कि आप लोगो कौन सा अच्छा लगा और मेरे उपर कौन सा कलर सबसे ज्यादा सूट कर रहा है और मेरा ये वीडियो अगर आप लोगो को पिसे नाता है तो प्लीज लाइक, कॉमेंट, शेर और मेरे चैनल को सिब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूला और ये लिप्स्टिक जो छोटु-छोटु पॉट में आता है अगर आप लोगों खरीदना है ये आप लोगों को नाइक का, अमजान और ओनलाइन, ओफलाइन हर स्टोर में मिल जाएंगे इसका लिंक मैं निचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइट कर दूँगी लक्मी के वेबसाइट से भी जाके डिरेक्ट आप लोग ये लिप्स्टिक पर्चिस कर सकते हो और मेरे लिंक में जाके भी पर्चिस कर सकते हो So I hope मेरा ये रिव्यू और स्वाचिर्स आप लोगों को पसंद आया होगा और ये जो लक्मी असलूट का नया रिंजाना अमेजिंग है गाईज और कुछ नहीं बोलना है और मेरे ये वीडियो अगर पैसे नाये तो प्लीज मेरे चैनल को सिब्सक्राइब कर लेना वीडियो को लाइक, कॉमेंट, शेर करना बिलकुल बात भूलना और मुझे इंस्टेग्राम में भी जरूर फॉलो कर लेना तो गाई भाई, आजका विडियो इतना, ये वीडियो तिल देन, भाई, लव यू अल, टेक केर